वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखने उसने गाड़ी में से जैक निकाला जैक को फिट किया उसके बाद टायर के बोल्ट्स कोले और उनको एक साइड में रख दिया अब वो टायर को निकालने लगा उसने जोर लगाया चटके से पीछे कीचा इसी दुरान उसका पाउन बोल्ट्स पे लगा और चारो बोल्ट नदी में गिर गए अब वो बन्दा भ्यंकर वारा परिशान टेंशन में, स्ट्रेस में अब क्या होगा अब मैं टायर ने टेंच कर पाऊंगा मैं कैसे आगे बढ़ूँगा मुझे जहां पहुंचना है कैसे पहुंचूँँगा कितना लेट हो गया हूँ इतनी गर्मी में कोई दूर दूर उतत नहीं है मैं किसी से मदद भी नहीं मांग सकता शेट यार ये कहां फस गया, क्या हो गया अब वो निराश होकर खड़ा उसकी सोच काम नहीं कर रही क्योंकि जब भी वो सोचने बैठता उसको एक ही बात बार बार याद आती है कि सारे बोल्ट नीचे गिर चुके है और वो आगे नहीं जा सकता अब ये वन्दा परेशानी में साइड में खड़ा काफी देर निकल चुकी है अब सामने से उसको नजर आता है एक किसान आ रहा है मेरा टायर पंक्चर हो गया स्टेपनी लगाने लगा बोल्ट नदी में गिर गए आज पास कोई मेकैनिक नहीं है तू भी क्या मेरी मदद करेगा वो किसान समझ गया कि गर्मी और परेशानी की वज़े से ये बंदा गुस्से में है किसान मुस्कुराता है और कहता है किसाब यहां से 10 किलोमेटर दूर एक मेकैनिक है जिसके पास आपको गाड़ी का समान मिल जाएगा और वहाँ जाने के लिए आप एक काम कर सकते हो आप अपनी गाड़ी के बाकी के तीनों टायर का एक इक बोल्ट निकाल कर इस टायर में लगा लो और फिर धीरे धीरे गाड़ी चला कर वहाँ तक चले जाओ आपका काम हो जाएगा वो आदमी हैरान रहे गया उसका गुस्टा एकदम शान्त हो गया एक ही फरक है एक ही फरक है कि आप उस परिस्थिती में अपनी परिशानी के बारे में सोच रहते मैं उसी परिस्थिती में हल के बारे में सोच रहा था तो दोस्तों यहां तो आप प्राब्लम औरियंटेड हो सकते हैं यहां फिर solution oriented हो सकते। यहां तो problem आते ही, परिशान होते होगे, problem के रावा कुछ देखेगा नी, परिशानी की वज़े से कुछ सोच नहीं पाओगे, लेकिन अगर आप solution oriented हो, तो आप solution की तरफ focus करोगे, आपका दिमाग भर डूणने में जाएगा, ना के परिशानी रूणने में, जब महराना परताब की सेना में, अकबर की सेना के मुकाबले हाती कम थे, तो उन्होंने अपने घोडों के आगे नकली सून लगा दी, कि हाती उनको अपना समझ के मारे ना, उन्होंने problem पे focus नहीं किया, कि हाती कम है, उन्होंने solution पे focus किया, घोडों को हाती बना दिया, धिरुबाई अबानी ने अपने financial status को, अपनी माली हालत को problem नहीं माना, उन्होंने पकॉड़े बेचे, येमिन में जाके job करी, कुछ भी किया आगे बढ़ते रहे, क्योंकि वो solution oriented थे, problem सोचके रुप नहीं गए, बैट नहीं गए, महात्मा गांदी, भगत सिंग, चंदर शेकर अजाथ, सुभाष चंदर बोस, और ऐसे कई नाम, इन लोगोंने problem पे focus नहीं किया, हम तो गुलाम है, हम तो स्लेव हैं, गुलाम ही में रहना पड़ेगा, इन्होंने solution पे focus किया, कि कैसे देश को अजाद कर सकते हैं, एक और नाम जो मैं आपको बताना चाहूँगा, जिसकी आवाज मैं अभी से सुन पा रहा हूँ, वो है तुम, तुमारी आवाज, कि तुम problem oriented नहीं, solution oriented हो, solution oriented होते हैं, वो सीखते हैं आगे बढ़ते हैं, solution पे focus करते हैं, हल पे focus करते हैं, और हिम्मद और जुड़ जाती है, वो संजू मूवी में गाना था ना, इन करद दिशों करें, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं, ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, राम राम भाईयो, जाहिन जावार्थ,